आज इस वीडियो में फ्रेंड्स हमारे पास वीव का V29 5G है और आपको बताएंगे इसी फॉन के टॉप 35 प्लेस ट्रिप्स और और कुछ हिडिन फीचर जैसे कि आप इस और लाइट को किस तरह से आउन कर सकते हो इसके इलाबा इसकीन आफ होती है आप इसकीन आफ पर जब इसकीन वीडियो का कि Vil के जाएगे जो की काफी यूजबल हो अगर आपको उनकी बारे में जाना कुछाए और आप उनकी बारे में जाना चाहते हो तो गुद ने पकांटका रहेंगा वो change मिलता है अगर आप चाहें तो इनने हड़ा सकते हैं या फिर direction को भी बदल सकते हैं इसको set करने के लिए इस phone की setting को open कीजिए setting को open करने के अब इसको call down करने पर आपको मिलताएगा system system पर क्लिक कर लीजिए सबसे उपर system navigation पर click करना होगा का यूज कर रहे थे उसमें जाने के लिए इस तरह से क्लिक करने पर आप दूसरे एपस के अंदर प्रिवेस कर सकते हैं तो इस तरह से किसी भी एपस को स्विच करना हो तो यहां पर आप कर पाऊगे तो काफी अच्छा फीचर आपको जैसर की मदद से बनाद देखने को मिल जाएगा इस फॉन में फेंट्स आप दो एपस को एक साथ यूज कर सकते हो जिसके लिए क्या करना है पहले कोई भी एक एक एपस को उपिन कर लीजिए जिसके बाद थी फिंगर से आपको अप कर देना है अब आप देखोगे आपका ये फॉन स्क्रीन के अंदर आउन हो ज मैं शुक्त कर सकते हैं ये काफी तो आपको देखने को मिल जाता है थी क्रिक करना होगा विजन इस इन्हां स्मेंट इस पर क्लिक करके इस शून्क कर दीजिए अब आपके जितने भी यहां पर apps देखने को मिलेंगे जिन पर support rate रहेगा वो on हो जाएगे अब यहां पर आपको video content काफी high आपको color बगएरा में देखने को मिल जाएगा तो यहां पर कभी भी आपको color बगएरा enhance करने हो तो इस feature को on करके रखे तो आपकी video quality रही काफी improved हो ज जाएंगे जिनको आपको custom करना तो इस two fingers से pinch in कीजे यहां पर UI color पर click कर लिजे अब आपको different color देखने को मिल जाएगे जो भी आपको color UI select करना है वो आप select कर सकते हो तो color UI कुछ इस तरह का आपको different change हो जाता है इसके लाब अगर आप चाहते हो एबड़र आपका selector आप इस इस phone की skin पर आप transition effects बगएरा add कर सकते हो जैसे की page को change बगएर आप करेंगे तो यहां पर transition add हो जाएगा जिसको add करने के लिए skin पर two fingers से pinch in कीजे यहां पर आपको home setting पर ही click करना पड़ेगा sliding effects पर जब आपको different effects आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगे जिस effects को skin के लिए बहुत बहुत आसाने से कर सकते हो जिसकलीफ इस phone की setting को open कीजे यहां से scroll करने पर आपको apps का feature देखने को मिल जाएगा इस पर click कर लीजे फिर आप देख पा हुई यहां पर app clone का feature मिलता है इस पर click करने के बद यहां पर बहुत सब ही apps आपको मिल जाएंगे जो इस phone में देखने को मिल जाएगा लॉग страш न बाल पर इस पर क्लिक करने के बाद आपको always on display की feature मिल जाथा इसको on कर लीजिये आपको स्कीन पर style क्या set करना है वो आपको यहां पर klik करने के बाद देखने को मिल जाएंगी वहंगोई सारी style देखने को देखने को मिल जाएंगे तो काफी डिफरेंट फीचर देखने को मिल जाएंगे और इसके लावा आप लॉक स्किन के लिए कोई भी जो जो डावलोड करना चाहते है तो यहां पर आपको वही फीचर दिया गया है आप यहां सा क्लिक करने के बाद कोई भी ऑल्वेज ओन डिस्प्ले के लिए अपना ज विए इसप्वरेंज ने की ृप डे को हॉट क लिचन को मिल जाता है इस पर क्लिक कर आके आप इसको हाइट कर सकते हैं अब हिड़ेन फोटो यह वीडियो और क्लिकING करने की बाद हिडिन फूड़ोपा क्लिक करना हुगा तो यहां से आप इनको कर सकते हूँए अभी हो जाता है आप चाहें तो जब आप यहां पर click करेंगे तो आपका password आये तो आप इस feature को on करा के password लगा सकते हैं इस phone में by default आपको app lock को भी support देखने को मिल जाता है इस phone में app lock को set करने के लिए this phone की setting में चाहिए यहां इस call करने पर आपको देखने को मिल जाएगा security इस security option पर क्लिक कीजिए यहां पर आपको देखने को मिल जाता है privacy and app in caption इस पर आपको क्लिक करना होगा आप password lock set कर सकते हो password option पर क्लिक करने के बाद आप इन pattern lock लगाना चाहें तो आप वो display देखने को मलेगा तो as light को आप on करा सकते हो तो उसको आपको यहां पर जो आपको dynamic effect देखने को मलते हैं उनको लगाना हो जैसे की charging animation देखने करना हो बहुत सारे animation इस phone में आपको देखने को मिल जाते हैं ज्योंकि आप अपने कीजिए अब यहां पर टाइमर भी सेट कर सकते हो मेजर की हिसाब से भी आप इसको लगा सकते हो एंड मेजर पर किस तरह का इफेक्ट आपको स्कीन पर देखना चाहिए वह भी आप यहां पर लगापा होगे तो काफी अच्छा फीचर रहेगा जैसे कि आपको कोई भी मेजर को लगा सकते हैं तो आपको तीन अलगलग एफेक्ट से बहुत आने पर देखने को मिलजाएंगी जो भी आपको अच्छा लगे वो भी आप यहां पर अप्लाई कर सकते हो एंड नोडिफीकरण आने पर आप जाते हो आप जो आना चाहिए तो यहां पर आप उसको भी आउ करा सकते हो, किस एप से आपको notification आए तब आपकी as light on हो जाए, आप उसको भी यहाँ पर customize कर सकते हो, इसके लावा बापस आने पर आपको as light effects का notification का feature देखने को मिल जाएगा, lock screen पर किस तरह कि आपकी as light effects हो होना चाहिए, वो भी आप यहाँ से set कर पाऊगे, तो काफी different effects आप आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे हो आप apply कर सकते हो, इस पोन की setting को open करने के बाद, dynamic effects पर ही click करना होगा, आप जैसे कि home screen का जाने से आप किस तरह का set करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर set कर पाऊगे, जैसे कि आप apps को open करते हो, तो किस तरह का effect से आप देखने को मली, वो आप यहाँ लगा सकते हो, animation को बदल सकते हो, and fingerprint का animation always on display पर सो होता है, आप उसको किस तरह से so कराना चाहते हैं, वो आप यहाँ से change कर पाऊगे, वापस आने के बाद, आपको यहाँ पर यह भी option देखने को मिल जाता है, जब आप fingerprint को touch कराते ह तब किस तरह का effect से animation से होना चाहिए, वो आप यहाँ से भी उसको change कर सकते हो, तो काफी different animation देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि face lock का भी आप यहाँ बदल पाऊगे, जैसा कि face lock कराते हैं, तो इस तरह का आपका आता है, आप इसको इस तरह से बदल सकते हैं, तो काफी effect आप आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, जिनको आप apply कर सकते हो, charging animation जो effect आपको देखने को मिलता है, आप उसको भी यहाँ से बदल सकते हो, यह भी animation आप यहाँ पाख चेंड कर पाऊगे, USB को insert करेंगे, तो किस तरह का animation स्कीन पर देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफी अच्छी बात है, जब screen on होगी, तो किस तरह सा on होना चाहिए, किस तरह से screen पर light आना चाहिए, वो आप यहाँ से apply कर पाऊगे, तो काफी सारे animation style आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप screen के लिए select कर सकते हो, इस पहन माँ आपको smart calling का feature देखने को मिल जाता है, आप आपको without touch की call को answer करा सकते हो, ऐसे ही ही बहुत सारे hidden feature smart call के spawn में मिलेंगे, जिनको on करने के spawn की setting को open कर लीजे, यहां से कर लीजे इसको scroll, scroll करने पर आप नीचे के side आएंगे, तो आपको मिल जाएगा shortcut and accessibility, इस पर click करना होगा, smart motion पर click करने के बाद आपको smart calling का feature देखने को म answer करा सकते हो, इस के लिए करना क्या होगा, simple क्या करना है, आपके phone को कोई भी call अगर आ रहा है, तो उस phone को, इस phone को अपने कान के और ले जाएगे, तो आपकी call automatic answer हो जाएगी, smart switch का feature देखने को मिलता है, अगर आप इसको on करते हैं, तो कोई भी आप number से hand free पर बात कर रहे ह जैसे आपके phone को कोई call बागर आ था, आप उसको mute करना चाहते हैं, तो phone को flip कर दीजिए, उसके किसी चीज़ से cover कर दीजिए, तो वो call आपके mute हो जाती है, एक और feature आपको यहाँ पर मिल जाता है, back to hand free का, अगर आप इसको on कर देंगे, तो आप अपने phone को without touch किए call को answer कर कर आ सकते हो, विडाव कान की उपास, ले आके call को answer कर आ सकते हो, वो भी direct hand free हो जाती है, तो इसमें क्या होता है, आपके phone को कोई भी call बगर आ रहा है, तो आपको इस तरह से two finger दिखाना है, लगवाद 2-4 cm के दूर से, तो वो call automatic answer हो जाएगी, इसके साथ ही वो hand free भी हो जा जाती है, तो यहाँ पर आपको दोन ही feature देखने को मिल जाएंगे, आप बिडाव फोन को touch किये, call को answer and reject करा सकते हो, एक step वापस आजा ही, तो आपको देखने को मिलेगा stick to turn on the flashlight का feature, इसको जब आप on कर देंगे, तो screen off होती है, और आप screen को इस तरह से on कराईए, phone को stick कीजि जिनको आप यहाँ से click करा के on करा सकते हैं, जैसे की rise to wake का feature देखने को मिलेगा, इसको जब आप on कर देंगे, तो phone आपको इस तरह से रखा होता है, जैसे आप phone को pick up करते हैं, तो phone का screen automatic on हो जाता है, इसके लाभा आपको मिल जाता है double tap to wake, अगर आप इस feature को on करके इस phone का volume down button है, इसको long time जब आप प्रेस करके रखते है, इसकी off होने पर, तो आप यहाँ पर बहुत सारे चीज़ों को access करा सकते हैं, जैसे की अब यहाँ यहाँ पर flash light open है, तो आप यहाँ आप phone का volume down button को press करेंगे, तो आपकी phone की flash light directly on हो जाएगी, तो आप चाहें तो इस इस पर क्लिक कीजिए, अब आपको अलग-लग feature देखने को मल जाएंगे, जैसे की record का, अगर आप इसको select कर देते, तो volume down को press and hold करके रखेंगे, तो आप किसी की भी audio को record कर आपाएंगे, वो भी उसको पता नहीं चलेगा, एन open camera का feature देखने को मिल जाता, आप direct camera apps को open करा सक चाहते हैं, तो किसी अपने favorite apps को भी आप यहां से select कर सकते हैं, जब पने phone का volume down and press and hold करेंगे, तो वही आपका open हो जाएगा, जो भी आपने आप से select दिया हुआ है, इस phone में आपको बन-handed mode का यह feature देखने को मिल जाता है, अगर आप इस phone को एक हां से use करना चाहते हैं, तो इस phone बन-handed mode को on करा के बहुत आसानी से कर सकते हैं, जिसके लिए इस phone की setting को open करने के बाद स्कॉल कर लीचे, shortcut and accessibility पर click कीजिए, यहां पर आपको देखने को मिल जाता है, बन-handed का feature इसको यहां से click कर देना है, अब कभी भी आप अपने phone को बन-handed mode पर use करना चाहते हैं, तो इस तरह से click कीजिए, तो आपका phone बन-handed mode पर on हो जाएगा, अब एक हाँ से इस phone को बहुत आसनी से आप use कर सकते हो, अगर आप चाहें तो इस phone को इस side भी set कर सकते हो, तो इसके लिए आपको यहां पर click करना होगा, अगर आप चाहें तो full skin में इसको use कर सकते हैं, बात में तो आप इस तरह से इसको close भी कर पाएंगे, एक step यहां से बापस आजाए है, आपको बहुत सारी feature ही पर मिल जाएंगे, जैसे कि इस phone आपको मिल जाता है easy touch का feature, इसको on करने पर आप बहुत सारे shortcut को access कर सकते हो, यहां पर एक ball आपके सामने से हो जाएगी, आप इस ball को नह करना हो तो वो कर सकते हो, जिसके आपको double tap कर क्लिक करने के बाद वही select करना होगा, जो आप open कराना चाहते हो, जैसे कि हमने calculator है select के, इसके पर हम double tap करेंगे, तो directly हमारा calculator open हो जाता है, तो बहुत सारे shortcut को आप यहीं से apply कर सकते हो, press and hold से लगा सकते हैं, side से लगा सकते हैं, सारे feature आपको मिल जाएंगे, जिनको आप easy test में आके set कर लीजे, एक step और बापस आजाएए, आपको face video for video call का feature मिल जाता है, इसको on करके रखिए, अब आपके phone पर कोई भी call होती है video पर, तो आपकी जो भी video रहेगी, वो video mood मा on हो जाएगी, और एक अच्छी video quality आप उधर क call आता है, एक step और यहां से वापस आना है, आपको timer का feature देखने को मिल जाता है, आप अपने phone को on off के लिए timer set कर सकते हो, किस्ते में आपका phone off होना चाहिए, किस्ते में on होना चाहिए, इसके लाब आप बाबरेट मूर को भी इसी तरह set कर सकते हो, airplane mood को भी आप set कर पाओगे and phone का बाबरेट बगरत, सब कुछ आप यहां से customize कर सकते हैं, जो भी आपके timer के हिसाब से set रहेगा, जब इस phone के power button को press and hold करते हैं, तो आपका Google Assistant on हो जाता है, आप चाहिए तो इसे replace कर सकते हैं, जिसके लिए आपको यहीं पर feature देखने को मिल जाता है, power button press and hold का, तो इस option प आपको यह वाले वीडियो काफी अच्छे लगा हो, वीडियो चला हो, तो वीडियो को like, share and subscribe करके bell icon को press करना, बिल्कुल भी न भूले हैं, तो चलिए फिरन्स मिलते हैं, एक और नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुद बाई and take care